दोस्तों मैं रिधेश कुमार उपाद्याय इंस्ट्यूट आफ कम्प्यूटर एजुकेशन ए फ्री आनलाइन ट्रेनिंग प्रोग्राम का हिस्सा बनने के लिए आपका हर्दिक श्वागत करता हूं दोस्तों अपने पिछली वीडियो में हम लोगों ने जाना था कि PNB एकाउंट को आनलाइन यूज करने के लिए रिजिस्ट्रेशन कैसे किया जाता है लेकिन यह रिजिस्ट्रेशन तब तक कम्प्लीट नहीं होता है जब तक कि आप प्रोफाइल की सेटिंग नहीं करते हैं तो सबसे पहले हम लोग PNB के नेट बैंकिंग वाली साइड को ओपिन कर लेते हैं अब यहाँ पर यूजर आइडी में जो यूजर आइडी आपकी जनरेट हुई थी उस यूजर आइडी को आप इंट्री कर लिए और उसके बाद कांटीनियू की बटन पर आपको क्लिक कर करना है अब जैसे ही आप कांटीनियू की बटन पर क्लिक करते हैं यहाँ पर आपको पासवर्ड इंटर करना होगा पासवर्ड इंटर करने के बाद लेंग्वेज में मैं यहाँ पर इंग्लिस रहने देता हूं यदि आप किसी और लेंग्वेज को यूज करना चाहते हैं तो आप यूज कर सकते हैं यहाँ नीचे की और यदि आप ध्यान देंगे तो default login page की आगे personal setting by default लिखी हुई है तो हम इसको ऐसे ही रहने देते हैं क्योंकि हमको personal setting ही करना है और इसके बाद login की बटन पर हम click कर देते हैं जैसे ही आप login की बटन पर click करेंगे click करते ही इस तरह स PNB का कुछ term condition internet banking यूज करने के लिए आपके सामने आ जाएगा आप जाहें तो इस term condition को पुरा पढ़ सकते हैं चुकि अब इस term condition की भी सहमें मैं discuss करूंगा तो मुझे लगता है कि यह video बहुत काफी लंबी हो जाएगी तो चलिए हम इस term और condition को हम agree कर लेते हैं जैसे ही हम agree की बटन पर click करेंगे click करते ही एक नया page इस तरह से आपके सामने आ जाएगा और इसमें लिखा होगा please enter one time password send to your registered mobile number authentication दोस्तों आपने PNB का account open करते समय अपना जो भी mobile number अपने खाते के लिए दिया होगा उस पर एक OTPI होगी वहाँ जो OTPI हुई है उसको आप यहाँ पर एक नया page आ जाएगा अब यहाँ पर कुछ questions दिये गए हैं जो security के हिसाब से आपको entry करने हैं जैसे मान लीजिए in future आपने जो ID और password बनाया हुआ है suppose that या किसी कारण से आप भूग जाते हैं तो इन questions में जो आप answer दिये होंगे उसकी माध्यम से आप अपने PNB account की ID और password क recover कर सकते हैं यहाँ पर PNB द्वारा क्या कहा जा रहा है PNB यह कर रही है कि 50 questions यहाँ पर दिये जा रहे हैं इन में से किसी भी 7 question के उत्तर आपको देने हैं यहाँ जो भी question बने हुए है question की सुरुवात में एक box बना हुआ आपको दिखाई दे रहा है तो आप जिस भी question का उत्तर देना चाहते हैं सबसे पहले उस question के सामने उस question से पहले जो box बना हुआ है उस पर आपको click करना होगा click करते ही वो box select हो जाएगा और उसके बाद उस question के just bugle में जो आयताकार area बनी हुई है उसमें जो भी आप answer देना चाहते हैं वो answer आप लिख सकते हैं तीसरे option में P ABCD format में हो सकती है या फिर 123 के format में आप लिख सकते हैं जैसे मान लीजिए आप पहले question का उत्तर यदि देना चाहते हैं तो सबसे पहले question के सुरवात में जो box बना है आप उसको select कर लें इसके बाद question को आप पढ़ लें question के आखरी में जो आयताकार area बनी है इसमें आपको उ मैंने 7 question के उत्तर मैंने लिख दिये हैं और उसके बाद मैंने submit की बटन पर click कर दिया है submit की बटन पर click करते ही हमारा यह account का जो page है यह open हो चुका है तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ कि अब आप अपने PNB Net Banking की profile को update करके अपने account तक आप आसानी से पहुंच सकते हैं लेकिन यहां पर लेन देन करने के लिए एक update आपको और करना पड़ेगा यह update क्या है और कैसे किया जाता है मैं जल्द ही अगले वीडियो में cover करने की कोसिस करूँगा दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ कि इस वीडियो में जो दी गई जानकारी है यह आपके लिए उपयो कुछ questions हो आप उन questions के उत्तर आप जानना चाहते हों तो वीडियो के comment section में comment के जरिए नहीं संकोच आप अपने प्रस में पोछ सकते हैं और यदि आप इसी तरह की computer internet से संबंधित जानकारियों से update रहना चाहते हैं तो इसके लिए आप हमारे इस channel institute of computer education को subscribe कर सकते हैं और य इसी के साथ मैं अपने इस वीडियो को समाथ करता हूं आप अपने किंती समय में से समय निकालकर आप हमारे इस वीडियो को देखे इसके लिए मैं दिल से आपका भारी हूं धन्यवाद thank you very much